बिहार में नल जल योजना एक भ्रष्टाचार की योजना है। कहीं अच्छा पाइप नहीं लगा है, कहीं अच्छी बोरिंग नहीं हुई है, कहीं टंकी बहुत ख़राब निकला है। और ये टंकी की जो क्वालिटी है, सबसे बड़ी बात है कि ये टंकी टूटी क्यों? क्योंकि टंकी की जो क्वालिटी है वो एक लेयर की है, आप देख रहे और एक टंकी जो है वो पेड़ पे अटकी हुई है, आप देख रहे हैं सामने पेड़ पे अटकी हुई है। टंकी जो है, दो टंकियां लगी हुई थी, पाँच पाँच हज़ार लीटर की दो टंकियां थी, ये दोनों टंकियां जो हैं वो हवा में गिर गई हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं नया बिहार न्यूज़। बिहार में नल जल योजना एक भ्रष्टाचार की योजना है। किसी भी पंचायत में या कोई भी नगर परिषद क्षेत्र में या नगर पंचायत क्षेत्र में नल जल योजना का काम किया गया है, सभी में भ्रष्टाचार है। कोई भी योजना नल जल योजना की कामयाब नहीं है, किसी भी वार्ड में सही से लोगों को पानी नहीं मिल रहा है और जो भी काम किया है ठेकेदार ने या वार्ड सदस्य ने, सभी योजनाओं में आ, बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी त्रुटियां हैं। कहीं अच्छा पाइप नहीं लगा है, कहीं अच्छी बोरिंग नहीं हुई है, कहीं टंकी बहुत ख़राब निकला है, आ, कहीं टंकी अच्छी नहीं लगी है, आ, टावर अच्छा नहीं बना है। तमाम तरह की शिकायतें लोगों के द्वारा मिल रही हैं, लोगों के द्वारा शिकायतें की जा रही हैं नल जल योजना की। ज़मीनी सच्चाई ये ये है कि नल जल योजना जो आप बिहार सरकार की बहुत महत्वाकांक्षी योजना है, वो बहुत ही बुरे दौर से गुजर रहा है। पूरी की पूरी योजना भ्रष्टाचार में शामिल है। और जहां कहीं भी हम ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं, जिस भी वार्ड में जाकर आप नल जल योजना की जांच करते हैं तो हमें उस नल जल योजना की भ्रष्टाचार का पता लगता है। हम आज बात कर रहे हैं मुजफ्फरपुर के कांटी प्रखंड की। कांटी प्रखंड जो नगर पंचायत क्षेत्र है और इसके वार्ड नंबर तीन, वार्ड नंबर तीन का नल जल योजना की टंकी जो है वो हवा में उड़ गई है और अभी तक इसको मरम्मत नहीं किया गया है। पानी बंद है, लोगों को पानी नहीं मिल रहा है। नगर पंचायत एरिया है, वार्ड तीन है और इसमें काफ़ी शहर से आ, सटा हुआ एरिया है। आ, बगल में प्रखंड कार्यालय भी है, अंचल कार्यालय भी है, थाना भी है। सभी प्रमुख बाजार जो है वो नगर पंचायत वार्ड नंबर तीन के के अंतर्गत ही आते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे अच्छा काम नहीं किया गया है और नल जल योजना की टंकी जो है वो हवा में उड़ गई है। हम आपको टंकी दिखा, सामने आप जो टंकी देख रहे हैं ये टंकी हवा में उड़ के गिर गया है। आप देखिए टंकी जो है ये हवा में उड़ कर गिरा हुआ है।
और ये टंकी की जो क्वालिटी है, सबसे बड़ी बात है कि ये टंकी टूटी क्यों? क्योंकि टंकी की जो क्वालिटी है वो एक लेयर की है। आप देख रहे हैं टंकी जो है वो बहुत ही निम्न स्तर का लगाया गया था, जिसके कारण टंकी ने आ, हवा का दबाव बर्दाश्त नहीं किया और ये नीचे टूटकर गिर गई। और एक टंकी जो है वो पेड़ पे अटकी हुई है, आप देख रहे हैं सामने पेड़ पे अटकी हुई है टंकी जो है। दो टंकियां लगी हुई थी, पाँच पाँच हज़ार लीटर की दो टंकियां थी, ये दोनों टंकियां जो हैं वो हवा में गिर गई हैं। सबसे बड़ी बात है कि इस टंकी को गिरे हुए करीब तीन महीने होने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी के द्वारा इसको संज्ञान नहीं लिया गया है। कोई भी पदाधिकारी इसको देख नहीं रहे हैं, जबकि बगल में ही प्रखंड कार्यालय भी है और बगल में थाना भी है। सभी वरीय पदाधिकारी इस वार्ड नंबर तीन के इर्द गिर्द ही रहते हैं, लेकिन किसी के द्वारा जो है सो इस योजना की जांच नहीं की गई है और संबंधित ठेकेदार पे कोई कार्रवाई नहीं की गई है। हम योजना की जानकारी आपको दे रहे हैं। मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना के अंतर्गत नगर पंचायत कांटी मुजफ्फरपुर योजना का नाम नगर पंचायत कांटी वार्ड तीन हाउस होल्ड में नल जल का निर्माण, इकरारनामा संख्या चार एफ टू दो हज़ार सत्रह अठारह, प्रस्तावित राशि बयालीस लाख तीन हज़ार संतानवे रुपये। और इसकी इसका उद्घाटन जो अध्यक्ष थे नगर पंचायत के गजेंद्र पासवान और जो वार्ड सदस्य हैं वार्ड तीन की रेणु कुमारी, उनके द्वारा किया गया था। महेश प्रसाद शाह जो आपको नगर पंचायत के उपाध्यक्ष थे वो भी इसमें शामिल रहे थे और संवेदक है रीना कुमारी, वो भी इसमें शामिल थी इसके उद्घाटन में। और आप देख रहे हैं टावर तो बना हुआ है लेकिन टंकी गिर गई है। टंकी की क्वालिटी जो है बहुत निम्न निम्न स्तरीय लगाई गई थी और कहीं ना कहीं यह पूरी योजना जो है वो भ्रष्टाचार में शामिल है। कौन है इसके लिए जिम्मेदार? स्थानीय स्तर पे कहीं कोई आ, आ, कोई भी पदाधिकारी चाहे कोई भी अफसर इसकी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। सरकार के द्वारा कोई गंभीर एक्शन भी नहीं लिया जा रहा है। जो वार्ड सदस्य या जो ठेकेदार इसको काम कराए हैं उनके ऊपर अविलंब एफआईआर होना चाहिए था, उनके ऊपर कार्रवाई होती, तब जाकर इस योजना में जो भ्रष्टाचार कर रहे हैं लोग उनको जो है वो आ, आ, उनको सबक मिलता, उनको एक सबक मिलता कि नहीं अब हमें कोई गलती नहीं करनी है। लेकिन दरअसल सच्चाई ये है कि आ, ये इस योजना में सभी लोग मिले हुए हैं, चाहे वो बीडीओ साहब, क्योंकि ये योजना जब शुरू हुई थी उस समय इस योजना के कर्ता धर्ता प्रखंड विकास पदाधिकारी थे, तो बीडीओ साहब, मुखिया जी, वार्ड सदस्य, नगर पंचायत अध्यक्ष, सभी लोगों ने मिलकर इस योजना में पैसे का बंदरबाट किया है, पैसे की उगाही की है, ठेकेदार से पैसा वसूला है और ठेकेदार ने अपने पैसे की मेकअप करने के लिए, पैसे को मेकअप करने के लिए, मैनेज करने के लिए उसने निम्न स्तर का काम किया, जिसका नतीजा है कि टंकी जो है वो हवा में गिर गई और पानी अभी लोगों को नहीं मिल रहा है। नल जल योजना वार्ड नंबर तीन, नगर पंचायत कांटी की ये कहानी है। ये कहानी पूरे बिहार की है, सिर्फ एक ही पंचायत की नहीं है, पूरे बिहार की कहानी है और पूरे बिहार की कहानी नल जल योजना की यही है, भ्रष्टाचार में शामिल सभी लोग भ्रष्टाचार में शामिल हैं और कोई भी इस योजना को देखने वाला नहीं है। अगर हम बीडीओ साहब के पास कंप्लेन लेकर जाते हैं तो बीडीओ साहब ही इस योजना में सबसे बड़े चोर हैं, इसलिए वो इस योजना पे कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। ठेकेदार को कोई कोई एफआईआर नहीं है। इससे पूर्व भी हमने आपको बताया था कि मुजफ्फरपुर के सरैया प्रखंड के पचभिरवा पंचायत के वार्ड नंबर ग्यारह में वार्ड सदस्य के द्वारा मात्र चौदह लाख का काम किया गया और दस लाख रुपए की वसूली का आदेश सरकार के द्वारा दिया गया है, लेकिन पंचायत सचिव और बीडीओ मिलकर अभी तक कोई एफआईआर नहीं कर रहे हैं। तो ये कहानी पूरे बिहार की है। हम आपको पूरे बिहार की कहानी बता रहे हैं। एक नल जल योजना को देखकर आप पूरे बिहार में जो नल जल योजना है उसकी कहानी को भी आप देख सकते हैं। ये एक फूलमत देवी स्थान है और उसके बगल में ये नल जल योजना बनाई गई है। साइन रोड में, कांटी प्रखंड से साइन रोड में आप जब आगे बढ़ेंगे तो वार्ड नंबर तीन का ये नल जल योजना आपको दिखेगा और स्पष्ट दिख रहा है कि टंकी हवा में उड़ गई है, एक टंकी गिर के अगर ये किसी के सिर पे गिर जाता तो बड़ा हादसा भी हो सकता था, लेकिन देवी स्थान है तो माता ने बचाने का काम किया। लेकिन जो बात वो सामने आई है वो है कि ये योजना पूरी तरह भ्रष्टाचार में डूबी हुई है और इसके लिए वरीय पदाधिकारी जिम्मेदार हैं, ठेकेदार जिम्मेदार हैं, वार्ड सदस्य जिम्मेदार हैं, नगर पंचायत के जो अध्यक्ष है वो जिम्मेदार है। सब लोगों ने मिलकर पैसे की उगाही की है, पैसे का बंदरबाट किया है, जिसका नतीजा है कि जनता की जो गाढ़ी कमाई है वो भ्रष्टाचार में चली गई है और कोई सुनने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है, कोई इस पे एक्शन लेने वाला नहीं है। यही कहानी है बिहार की नल जल योजना की। मैं अमित विक्रम, मुजफ्फरपुर से। काट।
Audio Jungle.